नमस्कार, heritage Darpan गाथा राजस्थान जी में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं हूं पूजा सिंह। दर्शकों, हरियाणा ब्राह्मणों का कानोता ठिकाना चांपावतों की जागीर में रहा। कैसे रहा जागीर में, ये खास चर्चा करेंगे। हमारे साथ है जितेंद्र सिंह शेखावत, वरिष्ठ पत्रकार है, इतिहास के गाथा भी हैं। सर, ये इनका बताइए इतिहास हमारे।
Agra Jaipur रोड पर बस्सी के पास हरियाणा ब्राह्मण बाहुल्य कानोता गांव रियासत काल में चांपावत राठौड़ों की जागीर में रहा।
सन 1774 में कानोता मारवाड़ के पीलवा से आए जोरावर सिंह की जागीर में रहा। कानोता में चांपावतों के शानदार महल बने हुए हैं। जयपुर के शान का Narayan Singh circle और Narayan niwas इसी वंश के नारायण सिंह के नाम पर बना हुआ है। नारायण सिंह जयपुर रियासत में पुलिस महानिदेशक भी रहे थे। कानोता के General Amar Singh जयपुर की सेना में 1923 से 1926 तक कमांडेंट रहे। अमर सिंह की संग्रहित दस हजार पुस्तकों का एक पुस्तकालय इनके वंशजों ने बना रखा है, जिसमें शोध के छात्र पुस्तकालय का लाभ लेते हैं। Colonel Kesari Singh भी इसी परिवार से संबंधित थे, जिन्होंने शेर के शिकार पर कई पुस्तकें लिखी। कानोता के पुस्तक संग्रह में अमर सिंह की 45 पुस्तकें तो सिर्फ भोजन कैसे बनाया जाता है इस पर लिखी हुई है। पीलवा के Thakur जोरावर सिंह कानोता के संस्थापक थे। वे अठारह में पीलवा से जयपुर आए और अश्वशाला के हाकिम बने। वे सवाई राम सिंह के विश्वस्त बन गए थे। इससे उनका प्रभाव पूरी रियासत में बढ़ गया था। शुरू में जीतावाला गांव की 708 रुपए की सालाना जागीर का गांव उनको मिला। बख्शी कारखाना जात के निदेशक भी वो बने। फालियावास और रामपुरा भी इनकी जागीर में रहे। अठारह में कानोता मिला, तब वे अन्य सामंतों की तरह हाथी पालकी की प्रथम श्रेणी के ताजीमी सामंत जयपुर रियासत में हो गए थे। हल्दियों के रास्ते में इन्होंने हवेली बनवाई और अपने पिता की याद में जीवराज सागर कानोता में बनवाया। रामबाग और मोती डूंगरी के बीच साठ बीघा में कानोता बाग इन्हीं का ही बनाया हुआ था। सवाई राम सिंह वेश बदलकर प्रजा से मिलने के लिए निकलते, तब जोरावर सिंह और उनका पुत्र नारायण सिंह उनके साथ रहा करते थे। कानोता के जयपुर शहर के नज़दीक होने से यह कहा जा सकता है कि यहाँ की एक टांग जयपुर में तो दूसरी कानोता की ज़मीन पर थी। यहाँ पर ईंटों का बनाने के सैकड़ों भट्टे हैं। टमाटर की फसल भी ज़ोरदार हुआ करती थी। यहाँ की पीली और चिकनी मिट्टी चूल्हे की लिपाई के लिए बहुत काम आती मानी जाती है।
जमीनों की खासियत है कि बबूल का पेड़ बिना लगाए यहाँ पर लग जाता है। जातियों के हिसाब से kanota में हरियाणा ब्राह्मणों का बहुत ज़्यादा बहुमत है।
करीब 300 घर हरियाणा ब्राह्मणों के हैं।
बिशन सिंह शेखावत ने राजस्थान पत्रिका में लिखा था कि अखिल भारतीय हरियाणा समाज के पदाधिकारी भी kanota के बनते आए हैं। हरियाणा ब्राह्मणों में से सरपंच बनते आए हैं। kanota की नदी में उत्तर प्रदेश के लखनऊ आदि से किसान लोग आते हैं, मजदूर लोग, जो तरबूज और खरबूजे और काकड़ी का उत्पादन करते थे। यहाँ दूध का धंधा अच्छा है। हैंडलूम के कपड़े बनाने का काम जोरों पर रहा। kanota के कोली अच्छी क्वालिटी की मलमल बनाते थे। ढूंढ नदी को रोककर kanota bandh बनाया। ये बांध जयपुर की प्यास बुझाने के लिए बनाया गया था, लेकिन शहर की गटर का पानी इसमें आज भर रहा है। kanota में मदन लाल टाक अभियंता बना। नाथूलाल बरसों पहले अच्छे समाज से भी थे। पुराने समय में जयपुर के लोग kanota में पतंग उड़ाने के लिए जाते थे। नदी के पेटे में पतंगों के दंगल हुआ करते थे और पहले महिलाएं पुराने चरखे पर घरों के बाहर बैठी सूत काटती नजर आती थी। हरियाणा ब्राह्मणों में दूध का अच्छा काम है। गाय भैंस रखते हैं। कई मण दूध डेयरी और जयपुर में आता है।
हरियाणा ब्राह्मण महासभा के नेता बंदावाला के गुलाब चंद शर्मा ने बताया कि राजस्थान में हरियाणा ब्राह्मण समाज में बस्सी के नंदलाल आचार्य, कपूरावाला के भंवरलाल शर्मा स्वतंत्रता सेनानी रहे। दौसा, जमवारामगढ़, निवाई, आगरा रोड, अजमेर रोड, लालसोट, नायला आदि में हजारों हरियाणा ब्राह्मण निवास करते हैं। विधायक शिवराम शर्मा, महुआ के विशंबर बोहरा, डॉक्टर रामराय शर्मा, बम्बोरिया के शंकरलाल शर्मा जैसे समाज के नेताओं ने समाज का नाम ऊंचा बढ़ा।